नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत करते हैं आपका आपके और हमारे YouTube channel farming Guru में। तो किसान भाइयों, आज की जो वीडियो है, ये वीडियो गन्ने पर है और इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे गन्ने में कोराजिन का प्रयोग करने के बारे में बताएंगे और गन्ने का, गन्ने में कोराजिन का प्रयोग का सही समय क्या है और कितनी मात्रा देनी है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए ताकि आपको खेती संबंधी जानकारी मिलती रहे। तो किसान भाइयों, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो बात करते हैं गन्ने में कोराजिन देने का सही समय। किसान भाइयों, बात करेंगे कि गन्ने में हम कोराजिन की स्प्रे करते हैं, उसको कैसे करना है, उसकी मात्रा कितनी रखनी है और उसका सही समय क्या है और किस तरह से करना है। बहुत से हमारे किसान भाई गन्ने में कोराजिन की स्प्रे करते हैं पर कुछ गलतियां कर देते हैं जिनकी वजह से उनको रिजल्ट नहीं मिलता, तो वो कोराजिन यार पे मतलब दोष देने लगते हैं। तो कुछ गलतियां अगर आप करते हैं, उन्हीं सब चीज़ों को हम इस वीडियो में बताएंगे। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं गन्ने में कोराजिन देने का सही समय जो है वो मई से जून का है। मई से लेके जून तक आप दे सकते हैं, आप मई में भी दे सकते हैं और जून में भी कोराजिन आप अपने गन्ने में डाल सकते हैं। तो किसान भाइयों, गन्ने की बुआई दो तरह से होती है, तीन तरह से। एक अक्टूबर में की जाती है, दूसरी फरवरी में होती है और तीसरी हमारे किसान भाई जो हैं, कुछ किसान भाई हैं वो गेहूं कटाई करने के बाद करते हैं। तो किसान भाइयों, अगर सही तरीके से देखा जाए तो अक्टूबर में जो गन्ने की बुआई की जाती है उस गन्ने में कोराजिन का प्रयोग अप्रैल के माह में होना चाहिए और फरवरी के गन्ने की बुआई का भी जो कोराजिन का प्रयोग है उसका भी अप्रैल में होना चाहिए और जो गेहूं कटाई के बाद गन्ने की बुआई होती है उसका प्रयोग मई से जून में किया जाना चाहिए। पर किसान भाइयों, फरवरी का जो गन्ना बुआई है उसमें भी आप मई या जून में इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, आपको करना क्या है, डेढ़ सौ एम एल कोराजिन आपको प्रति एकड़ के हिसाब से 400 लीटर पानी में मिला के उसकी स्प्रे करनी है। और किसान भाइयों, स्प्रे करते समय एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो गन्ने पे आप स्प्रे कर रहे हैं वो पत्तों पे नहीं बल्कि जड़ों पे इसके स्प्रे होनी चाहिए। कोराजिन जड़ों पर पड़नी चाहिए, जैसे कि अभी आप वीडियो में देख, देख पा रहे हैं। तो किसान भाइयों, इसी तरह से कोराजिन का प्रयोग होना चाहिए जड़ों में। और 24 घंटे के अंदर अंदर स्प्रे होने के बाद आपको गन्ने को पानी दे देना है। गन्ने को पानी देना बेहद ही ज़रूरी है क्योंकि इसका कोराजिन का यही एक एक तरीका है कि अगर आप कोराजन की स्प्रे कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर अंदर आपको गन्ने को पानी की सिंचाई ज़रूर कर देनी है। और किसान भाइयों, एक बात, अगर आप सिंचाई करने से पहले मान लीजिए बारिश हो जाती है और बारिश होने के बाद खेत में नमी, अच्छी खासी नमी है, तब भी आप कोराजन का प्रयोग कर सकते हैं, तब आपको पानी की सिंचाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो किसान भाई उम्मीद करते वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए। धन्यवाद।